14 जनवरी मकर संक्रांति के दिन इस वृक्ष को छूकर आ जाना, तत्काल गरीबी मिट जाएगी। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में देवी के अनेक स्वरूप कहे गए हैं, जिसमें वृक्षों को भी माँ देवी के स्वरूप कहे जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को पावन वृक्ष के बारे में बताऊँगा, जिन्हें आपको मकर संक्रांति के दिन छूकर आ जाना है। मकर संक्रांति के दिन इन वृक्षों को अगर आप छूकर आते हैं तो तत्काल गरीबी मिट जाएगी। हमारे धर्म में पेड़ पौधों को देवी देवता मानकर इनकी पूजा करते हैं और हमें पूजा करनी भी चाहिए। साइंस भी कहता है कि पेड़ पौधे मनुष्य को फ्री में प्राण वायु प्रदान करते हैं और पेड़ पौधे हमें ऑक्सीजन देते हैं। हमारे जो कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं उसे ग्रहण करके सभी प्रकार की जितने भी नकारात्मक चीज़ें होती हैं उसे अपने अंदर ये स्वयं सोख लेते हैं और हमें ताजगी प्रदान करते हैं। तो पेड़ पौधे स्वयं तेज धूप में तपते हैं, लेकिन मनुष्य को शीतलता, छाया प्रदान करते हैं। तो मकर संक्रांति के दिन कुछ ऐसे पेड़ पौधे हैं जिन्हें आप छूकर आ जाना है, जिनको छूने मात्र से व्यक्ति के बंद किस्मत के ताले खुल जाते हैं, व्यक्ति का सौभाग्य बदल जाता है, चमक जाता है। हमारे शास्त्रों में पेड़ पौधों को बहुत ही गुणकारी कहा गया है। अनेक बीमारियों का उपचार पेड़ पौधे में छुपा है, जड़ी बूटी में छुपा है और भगवान श्री कृष्ण ने भी गीता में कहा है कि वृक्षों में मैं पीपल हूँ, यानी कि सभी वृक्षों का राजा पीपल है और यही पीपल मैं स्वयं वृक्ष हूँ। तो क्योंकि पीपल वृक्ष की जो आयु होती है सबसे अधिक होती है, इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं कहा है कि मैं वृक्षों में पीपल का वृक्ष हूँ। तो चलिए आज मैं आप लोगों को मकर संक्रांति के दिन यानी कि आपको कौन-कौन से वृक्षों को छूकर आ जाना है ताकि आपके घर से गरीबी दूर हो जाए। हमारे धर्म शास्त्रों में अनेक ऐसे वृक्ष हैं जो कल्याणकारी कहे गए हैं। अगर आप इन वृक्षों को मकर संक्रांति के दिन छूकर आते हैं तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से घर में कभी भी धन वैभव की कमी नहीं होगी। मकर संक्रांति के दिन इन पौधों को छूकर आने से घर की तत्काल गरीबी मिट जाती है। माता लक्ष्मी जी पूरे साल घर में अपनी कृपा बनाए रखती हैं। पूरे साल माता लक्ष्मी जी की कृपा बनती है और स्थिर वास करती हैं माता लक्ष्मी जी। और इन वृक्षों को छूने से मंगलकारी होते हैं। अगर इस वृक्ष को छू लेते हैं नए साल, यानी कि आपको, यानी मकर संक्रांति के दिन, तो आपकी सभी प्रकार की जो परेशानियां हैं, सभी प्रकार के दुख दर्द कष्ट वो दूर हो जाएंगे। ये जो मकर संक्रांति का पर्व है, ये सूर्य और शनि के मिलन का दिन होता है। सूर्य इस दिन राशि परिवर्तन करके धनु से मकर राशि में प्रवेश करते हैं, जो कि बहुत बड़े राजयोग और धनयोग का निर्माण करते हैं। अपने पुत्र शनिदेव के घर जाते हैं, मिलन होता है।
क्योंकि इस समय यानी कि अचेत वस्तु जो होती है वो भी चेतना युक्त हो जाती है, अर्थात इसमें जो शक्ति हमारे धरती लोक में आ जाती है वो मकर संक्रांति के दिन यानी कि सभी शक्तियाँ चेतन अवस्था में होती है और माँ लक्ष्मी जी की कृपा भी बरसती है इस धरा पर। तो माँ लक्ष्मी कृपा और अधिक बरसाने के लिए जितने भी जो पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, जल अचल सभी प्रकार के जो वस्तु हैं, सब में प्राण आ जाते हैं, सब में शक्ति निहित हो जाते हैं, जागृत हो जाते हैं। तो इसमें कोई भी पेड़ पौधे जा कर के आपको छू देना है मकर संक्रांति के दिन, खासकर बहुत लाभकारी होता है। इस दिन माता लक्ष्मी जी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं और सूर्य शनिदेव शनिदेव की भी कृपा बरसती है। शनिदेव भी इस दिन काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं, सूर्यदेव की कृपा बरसती है। सूर्यदेव की चूँकि राशि परिवर्तन करते हैं, खास करके जो ये पेड़ पौधे हैं जिनको मैं बताने जा रहा हूँ, ये देवी स्वरूप कहे गए हैं। ये जो पेड़ पौधे हैं, आपको यानी कि मकर संक्रांति के दिन छूकर आ जाना है। आपके जीवन की जो परेशानी है, दुख दर्द तकलीफ है, कष्ट है, रोग है, बीमारी है, कलह है, कलेश है, जीवन में बहुत बड़ी समस्याएं हैं, सब समाप्त हो जाएंगे। आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसे पौधे के बारे में बताऊंगा। अगर ये पौधे, ये वृक्ष जो कहे गए जाते हैं, आपको वीडियो को ध्यान से सुनना है, वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। अगर आज की वीडियो मिस कर दिए तो फिर सारी ज़िंदगी आपको पछताना पड़ेगा, क्योंकि मकर संक्रांति के दिन आपको लंबी पूजा पाठ करने की ज़रूरत नहीं है। केवल आपको इन वृक्षों को, इन पौधों को छूकर आना है। आपकी गरीबी आप स्वयं देखेंगे तत्काल मिटते हुए। इन जिन वृक्षों के बारे में मैं बताने जा रहा हूं, अगर इन वृक्षों को आप यानी कि छू लेते हैं तो आपके घर से गरीबी कोसों दूर चली जाएगी। आप इस प्रकार से जानकारी से अगर इंटरेस्ट रखते हैं, हमारे चैनल से आपको इसी प्रकार की जानकारी मिलती रहती है, इसलिए आप हमारे चैनल को सपोर्ट करिएगा और अधिक से अधिक लोगों के बीच में आप पहुंचाने की कोशिश करिए, क्योंकि हमारा मकसद होता है जनहित एवं जन कल्याण करना। तो जितने भी हमारे दर्शक हैं, जो हमारे व्यूवर्स हैं, आप लोग यानी कि वीडियो को अपने दोस्तों के बीच, रिश्तेदारों के बीच अधिक से अधिक भेज दिया करें, ताकि सभी लोगों को जानकारी मिल जाए। हमारा मकसद रहता है कि आप लोगों को बेहतर से बेहतर जानकारी प्रदान करें, ताकि आपके जीवन में जो चली आ रही समस्याएं हैं, परेशानियां हैं, उसका निवारण मिल सके। तो हमारा मकसद है, हमारे चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ ऐसे वृक्षों के बारे में जिनको छूने मात्र से गरीबी मिट जाती है। तो पहला वृक्ष है बेल का वृक्ष। जी हाँ, मकर संक्रांति के दिन बेल का वृक्ष ये माता पार्वती के पसीने से उत्पन्न हुआ। स्कंद पुराण के अनुसार जो माता पार्वती है ये देवी स्वरूप कहे गए हैं, अर्थात नौ दुर्गा में स्वरूप कहे गए हैं। इस वृक्ष के डाली में पार्वती, जड़ में ब्रह्मा, तने में विष्णु एवं समस्त जो हिस्से हैं उसमें भगवान शंकर बसते हैं। संध्या काल के समय आपको मकर संक्रांति के दिन आप जाएं और इसे छूकर आ जाएं।
बेल का वृक्ष छूने से माता लक्ष्मी कृपा भी बरसती है और इस दिन बेल का वृक्ष छूने मात्र से गरीबी कोसों दूर चली जाती है। तो मकर संक्रांति के दिन बेल के वृक्ष को छूकर आना, आ जाना है, लाभ होगा। अगला वृक्ष यानी है तुलसी का पौधा। तुलसी का पौधा, तुलसी के वृक्ष को ज़रूर छूकर आ जाए। तुलसी के पौधे को छूने मात्र से गरीबी कोसों दूर चली जाती है। घर में सुख समृद्धि का वास होता है, माता लक्ष्मी कृपा होती है। मकर संक्रांति के दिन तुलसी के पौधे को छूने मात्र से गरीबी कोसों दूर चली जाती है। माता लक्ष्मी जी स्थिर वास करती हैं। धन वैभव यश की प्राप्ति होती है। कभी भी आपको धन की कमी महसूस नहीं होती है। घर में सुख संपन्नता हमेशा छाई रहती है। तो आपको इस दिन यानी कि तुलसी के पौधे को छूकर ज़रूर आ जाना है। तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी जी नित्य निवास करती हैं। खासकर मकर संक्रांति के दिन बहुत ही शुभ होता है अगर आप तुलसी के पौधे को छूकर आ जाते हैं। अगला पौधा है, वृक्ष है, आपको छूकर आना है, जैसे कि मनी प्लांट का पौधा अगर आपके घर में हो, मनी प्लांट का पौधा भी छूकर आ जाए। मनी प्लांट का पौधा में भी माता लक्ष्मी का वास होता है। मनी प्लांट का पौधा छूने मात्र से घर से गरीबी कोसों दूर हो जाती है। घर में सुख समृद्धि छाई रहती है, कभी भी गरीबी का मुँह नहीं देखना पड़ता और धन लाभ होता है। अनेक क्षेत्रों में कामयाबी मिलती है, घर में धन की वृद्धि हो जाती है। दोस्तों, आपको शमी का वृक्ष, शमी का वृक्ष अगर आपके आसपास कहीं मिल जाए तो मकर संक्रांति के दिन ज़रूर इसे छूकर आ जाना। शमी के वृक्ष में माता लक्ष्मी का वास होता है, शनिदेव का वास होता है। मकर संक्रांति के दिन शनिदेव का शमी वृक्ष में वास होने से और शनिदेव का और सूर्य का चूँकि यहाँ पर मिलन भी होता है मकर संक्रांति के दिन, तो शनि यानी कि शमी के वृक्ष को आपको मकर संक्रांति के दिन छू के आ, छूकर आ जाना है। इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं, शनिदेव की कृपा बरसती है, कभी भी धन की कमी नहीं होती, घर में सुख समृद्धि होती है और माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। माता लक्ष्मी कृपा से घर में यानी कि आपको हर प्रकार के लाभ मिलते हैं। कारोबार चलता है तेज़ी से, बिजनेस व्यापार चलता है, घर में सुख समृद्धि, संतान प्राप्ति, वैवाहिक जीवन सुखमय रहता है। अगला वृक्ष है नीम का पौधा। अगर नीम का पौधा मिल जाए, नीम का पेड़ वृक्ष, तो इसे भी आप ज़रूर मकर संक्रांति के दिन छूकर आ जाएं, बहुत लाभ होता है। या फिर अगर आपके आसपास जैसे कि कोई पीपल का वृक्ष हो तो पीपल का वृक्ष भी छूकर आ जाए। इसमें समस्त देवी देवताओं का वास माना जाता है, तो इसे छूकर आ जाए तो इससे भी आपके घर से गरीबी तत्काल मिट जाएगी। या फिर आपके आसपास कहीं सीताफल का पेड़ मिल जाए, वृक्ष मिल जाए, तो इसे छूकर आ जाएं। इसे छूने मात्र से गरीबी तत्काल मिट जाती है, घर में सुख समृद्धि का वास होता है। तो इन वृक्षों को छूने मात्र से गरीबी तत्काल मिट जाती है। तो मकर संक्रांति के दिन जरूर आप इन्हें छूकर आएँ, प्रणाम करें और माता लक्ष्मी का स्मरण करें। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।